Welcome to English Baba channel और सीबीएसई ने जारी कर दिया है अपना नया सर्कुलर। कल रात को ये लॉन्च हुआ है। देखो यहाँ पे डेट लिखी हुई है, ठीक है। तो इस सर्कुलर में क्लास 10th और क्लास 12th वालों के लिए क्या-क्या बातें सामने निकल के आई है। पहली बात जो ये बता रहा है, चेंज ऑफ एग्जामिनेशन सिटी। अगर किसी बच्चे को अपने एग्जामिनेशन का सिटी चेंज करना है, कंट्री चेंज करना है, टर्म वन एग्जामिनेशन से रिलेटेड, तो वो बच्चा क्या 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 कर सकता है। तो यहाँ पे आपको एक एक चीज पूरे सीबीएसई सर्कुलर में से देख के बताऊंगा, आपको एक एक पॉइंट आपको समझाऊंगा। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को कर दो subscribe. Number one, following is communicated for needful. अगर आप किसी बच्चे को अपना सेंटर चेंज करना है, the facility for change of examination city country will be available to the students who are residing in some other city country and not in city and country where they are studying because of COVID. Suppose करो यार कोई बच्चा रहता है कानपुर में, उसने भरा हुआ था एग्जाम दिल्ली से, अब वो दिल्ली नहीं रह पा रहा, किस वजह से? क्योंकि यार कोविड की वजह से। तो वो अपना सेंटर अब दिल्ली से बदलवा के कानपुर करवा सकता है, चेंज करवा सकता है। ये सीबीएसई ने एक फैसिलिटी दे दी। दूसरा पॉइंट क्या कह रहा है, the students may request for, किन किन बातों के लिए जो बच्चा है रिक्वेस्ट डाल सकता है, वो जो उसका थ्योरी के एग्जाम्स होंगे उसके लिए उसे चेंज करवा सकता है, जो उसके प्रैक्टिकल के एग्जामिनेशन होंगे उसकी लोकेशन चेंज करवा सकता है कि वहां ना होके यहाँ पे हो जाए, ठीक है। तो चेंज ऑफ एग्जामिनेशन किस किस का, सिटी कंट्री। अब कुछ लोगों को कंफ्यूजन ये है कि सर ये कंट्री क्यों लिखा आ रहा है, क्योंकि यार जो सीबीएसई बोर्ड है इंडिया के बाहर भी चलता है, ठीक है। The student concerned will make a request to the school requesting to change the centre city for the theory examination. अब सर मान के चलो सर हमें करवाना है तो हम कहाँ जाएं? आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। आपके स्कूल में जो, अ, रिसेप्शन पे जो टीचर बैठते हैं ना, जो क्लर्क है, बस आपको उनका रिक्वेस्ट डालनी है और वो ये पूरा काम करेंगे। While making the request students will inform the city, कौन से स्टेट में आप करवाना चाहते हो, ठीक है। From where the students would prefer to appear in the theory. तो जो भी, जो भी आपका, आ, प्रेफरेंस है, कहाँ पे आप देना चाहते हो, वो सारी रिपोर्ट आप दोगे कि मैं यहाँ यहाँ पे टेस्ट देना चाहता हूँ अपना exam. The students will have to option to opt for only one city as a centre of examination for both theory and practical. अब ऐसा नहीं है कि बच्चा ये कह दे कि थ्योरी के जी पेपर मैं अलग जगह दूंगा और प्रैक्टिकल के पेपर मैं अलग जगह दूंगा। जो भी बच्चे को चूज करना है वो एक चूज करना है। Two separate centres, one for theory one for practical will not be allowed. तो यानी सीबीएसई ने साफ-साफ कह दिया बच्चा ये नहीं कर सकता सर थ्योरी के तो पेपर ले लो मेरे दिल्ली में और मेरा प्रैक्टिकल करवा दो कानपुर में, ऐसा नहीं है। अगर तुमने कह दिया दिल्ली तो इसका मतलब दिल्ली में ही होंगे दोनों काम, तुमने कह दिया कानपुर तो कानपुर में ही होंगे दोनों चीजें। आगे देख लो, In case the student opt for change in the centre of city of theory examination, he will have to compulsory appear in the practical examination from the school of his or regular studies. छठा पॉइंट क्या कह रहा है, मान के चलो बच्चे ने कानपुर से भरा था, सपोज करो, ठीक है, वो कह रहा है सर प्रैक्टिकल मुझे कानपुर में देने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, बच्चा वहाँ पे अपने प्रैक्टिकल दे सकता है। वो ये चाहता है कि केवल जो मेरा थ्योरी का जो पेपर है वो मेरा दूसरी जगह हो जाए, वो हो जाएगा। अब आप, अब आप सोचोगे सर अभी दूसरे वाले पॉइंट में तो आपने कहा था कि सर वो दोनों ही बदलवाने पड़ेंगे। देखो वो ये कह रहा है कि जहाँ पे आपका ऑलरेडी सेंटर है, जहाँ पे आपने भरा हुआ है, अगर आप वहीं पे एक चीज देना चाहते हो, चाहे वो एग्जाम है या आपका प्रैक्टिकल है, दे सकते हो। दो अलग-अलग जगह नहीं चुनोगे। क्या आपको क्लियर है? अगर मान के चलो एक जगह का नाम है दिल्ली, अगर आपने यहाँ भरा हुआ है तो इसके अलावा दो, ये कह रहा है कानपुर में करवाओ सर एक, और एक बेंगलोर में करवाओ, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। जहाँ है वहाँ तो आप दे ही सकते हो, इसके अलावा एक जगह और चूज कर सकते हो। इसके साथ साथ इस वाले, अ, सर्कुलर में schedule for various activities will be as per of the following, जैसे students will inform to the school through email और as communicated by school about changing. तो आपको बस ये करना है कि आपको अपने स्कूल को इन्फॉर्म करना है, चाहे ईमेल डाल देना या फिर आप खुद चले जाना। मैं तो आपको यही सजेस्ट करूँगा भाई साहब खुद चले जाना और अपने पेरेंट को साथ में लेके जाओगे तो जल्दी काम हो जाएगा। School will make a list of request received and upload on CBSE website. तो स्कूल के पास जो भी डेटा आएगा निकल के, स्कूल उसकी एक लिस्ट बनाएगा और सीबीएसई के वेबसाइट पे डाल देगा, जिससे सीबीएसई के पास पूरी इंफॉर्मेशन पहुँच जाए, ठीक है। Based on the request received by the school from the students, school will log in to school account and CBSE website and submit the details of the students. तो जो भी स्टू-, स्कूल के पास जो भी क्वेरी आएगी, मान के चलो 10 बच्चे ये चाहते हैं कि सर हमारा सेंटर चेंज हो जाए या हमारा प्रैक्टिकल एग्जाम यहाँ पे हो जाए, तो उनका स्टूडेंट का नाम क्या है, रोल नंबर क्या है, सिटी, कंट्री, ये सब स्कूल का काम है, वो वेबसाइट पे मेंटेन करेंगे। इसके अलावा क्या कहा है, the choice of city from where a student wishes to appear in the examination should be submitted carefully as no change will be allowed. India के बच्चों की एक हालत वो होती है, पहले बच्चे ने क्या किया, पहले भर दिया कानपुर, स्कूल वालों ने कहा चलो हाँ ठीक है कानपुर करवा देते हैं। अब बच्चे को नहीं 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 सर, 10 दिन बाद बच्चा कह रहा नहीं सर दिल्ली कर दो, दिल्ली कर दो, मेरे मौसा जी वहाँ रहते हैं। भाई साहब जो आपने चूज कर लिया कर लिया, फिर उसके बाद कोई भी चेंज नहीं होगा। Based on the request CBSE will, will allot the examination centre in the same city और in a neighbouring city. Decision of CBSE in this regard will be final. तो जो भी आपने रिक्वेस्ट डाली, मान के चलो आपने रिक्वेस्ट डाली कानपुर, तो या तो सीबीएसई आपको कानपुर दे देगी या उसके आसपास का ही कोई जगह दे देगी, और जो भी वो सीबीएसई फाइनल करेगी आप उसमें ना नहीं कर सकते, ठीक है।
During the conduct of practical examination, marks will be uploaded as per instruction by the school from where the student has appeared in the practical examination. जो तुम्हारा प्रैक्टिकल एग्जाम होगा, अब जैसे मान के चलो उसमें तुम्हारे से कोई वाइवा वगैरह या सॉरी जो प्रोजेक्ट वर्क मांगा, मांगा जाता है तो उसकी रिपोर्ट आपके असली स्कूल के पास होती है, तो आपका असली स्कूल ही वहां पे मतलब मार्क्स भेज सकता है, या जो इंटरनल मार्क्स होते हैं वो कम्युनिकेट कर सकते हैं दोनों examiner. The schools will be able to download the admit card with the change center of examination. तो जब अब जाहिर सी बात है अगर बच्चे का एग्जामिनेशन सेंटर चेंज हो रहा है तो उसका एडमिट कार्ड पे भी फिर वो चेंज वाला आएगा, वो स्कूल की वेबसाइट पे आ जाएगा और जो सीबीएसई उसे भेजेगी और सीबीएस और स्कूल उसे डाउनलोड करके बच्चे को दे सकता है। No request beyond above schedule will be accepted by the board. इसके अलावा और किसी तरह की जो रिक्वेस्ट है वो एक्सेप्ट नहीं की जाएगी सीबीएसई के द्वारा, ठीक है। सो ये है, I hope कि आपको बढ़िया लगा होगा। एक एक डिटेल, एक एक पॉइंट मेरे भाई दे दिया है। जैसे ही अगला कोई सर्कुलर आता है सबसे पहले English Baba चैनल पे हम आपके लिए लेके आएंगे। मन करे तो यार वीडियो को लाइक ठोक देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।